जो India है वो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा smartphone मार्केट है। और तो और क्या आप लोगों को मालूम है, जो India है ना वो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा smartphone मेकर भी है, यानी कि दुनिया में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा smartphones बनाए जाते हैं वो भी India में ही बनाए जाते हैं। और ये देख के लग रहा है कि जो India है ना वो बहुत ही जल्दी दुनिया का smartphone SuperPower बन सकता है। अब आखिर ऐसा कैसे होने वाला है और उसके पीछे के रीजन क्या है, चलिए इस वीडियो में सब पता करते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर India के smartphone SuperPower कैसे हो सकता है। वेल, अगर आज के समय आप मार्केट में निकल के देखो और जितने भी आपको फोन्स देखने को मिलेंगे ना, भले ही वो किसी भी कंपनी को, चाहे चाइनीज हो चाहे कोरियन हो, सबके सब made in India होते हैं। यानी कि अगर OPPO के phone, Vivo, OnePlus, Xiaomi, Realme, Redmi, Poco, यहां तक कि Samsung के जो भी फोन्स आप मार्केट में खरीदोगे ना, सबके सब made in India होते हैं। भले ही जो आईफोन है ना उसके अंदर जो पुराने आईफोन है इंक्लूडिंग आईफोन टेन are, वो आज के समय में India में बन रहा है और आईफोन के जो एसेसरीज है वो भी India में बन रहे हैं। लेकिन क्या पता आगे वाले समय में जो नया आईफोन इलेवन है वो भी India में बनना चालू हो जाए। यहाँ तक कि एक और खास बात यह भी है कि जो Motorola Moto Razr folding phone अगर आपको याद है तो आप लोगों को पता है कि वो फोन India में अच्छे से बिकता भी नहीं है अभी, लेकिन वो जो यू एस में उसकी जो यूनिट बिकती है ना उसके बॉक्स के पीछे भी लिखा है made in India. और एक काफी ज्यादा बड़ी चीज हो जाती है कि India में जो manufacturing है जो फोन्स की, जो कुछ साल पहले तक बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करती थी, वो काफी ज्यादा अच्छे लेवल पे पहुंच गई और काफी ज्यादा तेजी से ग्रो कर रही है। और तो और बात यहीं खत्म नहीं हो जाती, इसके साथ ही India को जो जितनी भी चाइनीज कंपनीज है ना आज के समय में इतना ज्यादा फोकस कर रही है कि India को नंबर वन प्रायोरिटी देती है कि smartphones हम जल्दी से जल्दी India में लेकर और India में ज्यादा से ज्यादा smartphones भेजे। मतलब आप खुद ही देख सकते हो कि आज के समय में कितने ज्यादा फोन्स लॉन्च हो रहे हैं। जैसे Realme की बात करें, वो हमेशा India को पहले रखते हैं और India में अपने फोन्स को सबसे पहले लॉन्च करती है। जैसे realme six, six pro की बात करें, Realme X fifty Pro उनका एक फ्लैगशिप फोन है, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव वाला फोन है, उसे वो India में सबसे पहले लेके आ रहे हैं। Poco की बात कैसे ना करें, Poco India के अलावा पचास और कंट्रीज में बिकता है, लेकिन India में वो उसकी स्टार्टिंग हुई थी, India को वो फर्स्ट रखते हैं और Poco एफ वन को भी इन्होंने India में सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया और जो नया Poco एक्स टू है उसको भी वो सबसे पहले India में लेके आए। इवन वन प्लस के साथ भी कहानी सेम है। वन प्लस जब अपना ग्लोबल इवेंट रखती है तो उसी के समय के आसपास, यानी कि उसी टाइम पे India में रखेगी या फिर उसके आगे पीछे ही वो India में कोई इवेंट रखेगी जहां पे वो अपने फोन्स का लॉन्च करेंगे। और India का जो लॉन्च इवेंट होता है ना उनके ग्लोबल लॉन्च इवेंट से ज्यादा बड़ा होता है क्योंकि उससे ज्यादा लोग अटेंड करते हैं। इवन वन प्लस ने तो अपना वन प्लस टीवी भी सिर्फ India के लिए इंट्रोड्यूस किया और वो India के बाहर अभी दूसरी कंट्रीज में मिलता भी नहीं है। ये काफी बड़ी बात हो जाती है। मतलब वन प्लस जो खुद चाइनीज कंपनी है वो China में अपना प्रोडक्ट नहीं बेचती, लेकिन India में वो अपने सारे प्रोडक्ट ला रही है, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग बात हो जाती है। तो आखिर ऐसा हो क्यों रहा है? वेल, अगर बात करें India की तो India जो है वो दुनिया का सेकंड बिगेस्ट smartphone मार्केट है, लेकिन इसके साथ ही इकलौता ऐसा smartphone मार्केट है जो आज सबसे ज्यादा तेजी से ग्रो हो रहा है। जहां हम बात करें China की, यू एस ए की, वहां थोड़ा बहुत डिक्लाइन आपको देखने को मिल रहा है। यू एस ए के अंदर अब लोग उतने ज्यादा फोन नहीं खरीद रहे जितने पांच छह साल पहले खरीदा करते थे। लेकिन India की बात अलग है, India में smartphones पहले से ज्यादा बिक रहे हैं, हर कोई नए नए फोन्स ले रहा है। जो लोग पहले मिड रेंज फोन चलाते थे वो फ्लैगशिप के ऊपर भाग रहे हैं, जो लोगों के पास पहले बजट फोन था वो मिड रेंज फोन ले रहे हैं और लोग बहुत ही ज्यादा तेजी से अपग्रेड कर रहे हैं। और ऐसा पहले हमने पहले कभी भी नहीं देखा था, जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बात हो जाती है। और यही एक ऐसी बात है जो कि सारी चाइनीज कंपनीज को अट्रैक्ट करती है।
वेल, अगर बात करें इन सब की शुरुआत कैसे हुई थी तो रियलिटी में दो हज़ार दस में India में smartphones की एंट्री हुई थी, तब थोड़े बहुत बिकते थे। और जब दो हज़ार चौदह में Xiaomi India के अंदर एंटर हुई तो एक तरह से दिखा तो उसके बाद Smartphone रिवोल्यूशन आया और आपको सस्ते प्राइस के अंदर काफी अच्छा और हाई एंड फोन्स देखने को मिलने लगे। उसके बाद वन प्लस आई, Vivo आ गई, धीरे धीरे Realme भी आ गई और काफी सारी कंपनीज आ गई। उसके बाद मार्केट है ना बहुत ज्यादा तेजी से ग्रो करने लगा। इवन जो सबसे बड़ा जो शिफ्ट आया था ना वो आया था Smartphone इंडस्ट्री India में दो हज़ार सोलह में, जहां पे जियो की एंट्री हुई थी India में और जियो के चक्कर में लोगों ने फोर जी कैपेबल smartphones खरीद डाले और उसका इंपैक्ट ये पड़ा कि आज के समय में हर कोई Smartphone पे आ गया और लोग पहले से ज्यादा तेजी से smartphones को अपग्रेड कर रहे हैं, जो कि इससे पहले पॉसिबल नहीं था। तो देखा तो काफी ज्यादा फैक्टर्स ने India की Smartphone ग्रोथ में एक काफी बड़ा रोल प्ले किया है। और यही एक रीजन है कि आज के समय में आपको इतनी सारी कंपनीज मार्केट में देखने को मिल रही है। मतलब एक तरह से हिसाब लगाते हैं, Xiaomi हो गई, Xiaomi के साथ Redmi, Poco, ये सब उसके साथ हो गए। इसके बाद Realme है, OPPO है, Vivo है, अब एक iQOO आ गई है, OnePlus है, यहां तक कि आपको टेक्नो देखने को मिलती है, Infinix देखने को मिलती है, Motorola देखने को मिलती है, Asus देखने को मिलती है, Nokia देखने को मिलती है। इसके अलावा और भी छोटी मोटी कंपनीज है जिसके बारे में हम बात करते जाएं तो वो भी खत्म नहीं होने वाला, लेकिन मार्केट में बहुत ज्यादा कंपनीज मौजूद है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात देखा तो मेजॉरिटी कंपनीज प्रॉफिटेबल है, इंक्लूडिंग Samsung की बात करें तो वो India का दूसरे नंबर का Smartphone मेकर हो जाता है, जो कि कुछ साल तक पहले हुआ करता था, Xiaomi नंबर वन पर है। लेकिन ओवरऑल बात करें तो सारी जो कंपनीज है ना वो बहुत तेजी से कंपीट कर रही है और बहुत ज्यादा तेजी से अपने smartphones को लॉन्च कर रही है। आप खुद ही देखिए ना कि Realme six Pro, Redmi Note nine Pro, इन दोनों फोन्स के बीच एक हफ्ते का गैप है। अब ऐसा क्यों ना हो, क्योंकि India का जो मार्केट है वो इतना ज्यादा बड़ा और इतना ज्यादा बढ़िया है कि हर कोई कंपनी ना इसको छोड़ना नहीं चाहती, इसलिए हर कंपनी अपने लेवल पे ट्राई कर रही है। इवन आप Samsung को ही देखो, पिछले दो तीन महीनों के अंदर उन्होंने कितने ज्यादा फोन्स लॉन्च कर डाले, इसका भी कोई हिसाब नहीं है। ऐसी Realme लगी पड़ी है, आने वाले समय से आपको बहुत सारे Xiaomi के फोन्स भी देखने को मिलेंगे। देखा जाए तो सिलसिला खत्म नहीं होने वाला, सिलसिला आगे लंबे समय तक बढ़ता ही रहेगा। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं कि जो कंपनीज है वो India में अपने ग्लोबल लॉन्चेस ऑर्गेनाइज कर रही है, फिर India को पहली प्रायोरिटी दे रही है, वो India के लिए स्पेसिफिकली फोन्स और फीचर्स को भी डिजाइन कर रहे हैं। खास बात की जाए तो काफी सारी कंपनीज ने special R and D facilities को India के अंदर डेवलप किया, जहां पे वो फोन्स को डिजाइन वगैरह करते हैं और India के लोगों के लिए ऑप्टिमाइज करते हैं फोन्स को। एग्जाम्पल Xiaomi ऐसा करती है, OnePlus ऐसा करती है, OPPO ऐसा कर रही है, Realme ऐसा कर रही है। Realme you आई के अंदर भी कुछ ऐसे फीचर्स को इंप्लीमेंट कर रहे हैं जो कि India स्पेसिफिक ऑडियंस के लिए, ताकि वो India में ज्यादा से ज्यादा फोन्स को बेच सकें। और तो और India में वो अपने स्टैब्लिश भी कर रही है प्लांट्स को, जैसे कि Vivo का एक काफी बड़ा plant India के अंदर जहां पे वो अपने फोन्स को बनाते हैं। Samsung की तो एक बहुत ही ज्यादा बड़ी mobile phone manufacturing facility India के अंदर जहां पे वो फोन्स को बनाते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं कि वो India के जो फोन्स बनाते हैं वो India में ही बेचते हैं, वो India में फोन बना के दूसरी कंट्रीज में बेच रहे हैं। अब इसका मेन रीजन ये है कि India में आज के समय में फोन बनाना थोड़ा ज्यादा सस्ता पड़ रहा है एज कंपेयर टू China, क्योंकि China में दस साल पहले जितना सस्ता था ना, आज के समय में उतना सस्ता नहीं है। China में आज के समय में जो टैक्सेस, इंपोर्ट ड्यूटीज वगैरह होती है वो थोड़ी ज्यादा हो गई है। लेकिन India में केस ये है कि जो make in India कैंपेन है ना, उसके तहत अगर कोई भी कंपनी अगर अपने पार्ट्स अगर India में लाके अगर अपने India में फोन असेंबल करती है तो उसे टैक्सेस में काफी ज्यादा बड़ी छूट मिलती है। और इसका फायदा उठा के जो कंपनीज है ना वो सस्ते में फोन्स को अवेलेबल करवा पाती है India में। और यही एक रीजन है कि India के फोन्स को बाहर ले जाके भी काफी ज्यादा बेचती है।
इसका मतलब यह कि अगर आप किसी दूसरी कंट्री में भी Smartphone खरीद रहे हो ना तो बहुत ही ज्यादा चांस है कि उसके बॉक्स के पीछे लिखा रहे made in India. तो ये देख के लग रहा है कि अगर मार्केट ऐसी ग्रो होता रहा, ज्यादा से ज्यादा फोन्स की अगर India में manufacturing होती रही, तो क्या पता India आगे चल के पूरी तरह से Smartphone SuperPower बन जाए। वैसे वो बात भी एक अच्छी होगी ना कि India की कंपनी India में ही अपने फोन को डिजाइन करके India में ही फोन बना के India के लोग को फोन बेच रही है। वेल, उस दिन का भी इंतजार है, क्योंकि जिस तरीके से Smartphone इंडस्ट्री रोजाना बदल रही है तो कुछ भी हो सकता है। वैसे आप लोगों को क्या लगता है कि India पूरी तरीके से Smartphone SuperPower बन सकता है? तो ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.